जमस्कार जंगली खेती पाट साला में आप सभी का स्वागत है और जितने भी किसान भाई हैं इस चैनल में नए आये हुए हैं वो इस चैनल को सब्क्राइब कर ले और लाइक करना ना भूले जंगली खेती पाट साला में प्राकरती खेती से सम्मदित बहुत सारी अलग-अलग प्रकार की जानकारी मिलते रहेगी इसलिए सर्व प्रथम लाइक करें और सब्क्राइब करना ना भूले ये देखिए नोनी का पेड़ ये पेड़ अपने से लगा हुआ है हमारे 36 गड़ में जंगलों में पाई जाती है लेकिन जानकारी के अभाव में लोग इसकी उप्योगीता समझ नहीं पा रहे हैं नोनी का सेवन औसदी रूप में की जाती है खासकर इसका प्रचलन विदेशों में बहुत ज़्यादा है और दवाई के रूप में ये शरीर के जितने भी टॉक्सिन है जितने भी जहरीले रसायन तत्व रहते हैं उसको शरीर से बाहर निकाल देता है इसलिए इसे लिकिड के रूप में इसका फल का जूस का उप्योग की जाती है तो इसका फल का जूस उप्योग करना बहुत ही साधरन सिंपल विदी है यह जो फल परिपक्त होने के बाद इसे तोड़ ली जाती है तोड़ने के बाद आप कोई भी बरतन में इसे रख दी जाए तो दो से चार दिन के बाद काला पढ़के पकने से हर फल क्या पीला पढ़ जाता है लेकिन यह फल काला पढ़ जाता है काला पढ़के इसमें से रस अपने से निकलना शुरू हो जाता है तो उस रस को इकठा कर लिया जाए और कुछ दिन उसे बोटल में बन करके 80-90 दिन तक बोटल में बन करके रखें और बाद में इसका उपयोग कम से कम 4-5 ml की मात्रा में उपयोग की जा सकती है बाकी और आउशदी से संबनित विशेज जानकारी आप YouTube में भी सर्च कर सकते हैं नोनी के पेड़ से संबनित तो नोनी के बहुत से जानकारी आपको मिल जाएगी आज कल नोनी की फार्मिंग भी शुरू हो चुकी है लेकिन जहां पे फार्मिंग हो रही है वो पुरा विदेश से फल लाके पौधा लाके उस पौधे को लगाये जा रहा है और यह देखिए भारत का ही है और आपको दिखा रहा है फल पका हुआ है यह देखिए यह काला से निकल गिरस यह पकने के बाद तुरंत काला पढ़ जाता है और छुटा-छुटा बीज भी रहता है तो अगर इसे यह तोड़ के रखने के उपरांत इसे कोई भी बोटल में रख दें तो फल पक के पूरा काला हो जाएगा और जो रस इसमें निकलता है उसे आप किसी भी बोटल में 80-90 दिन तक रख लो और 5 ml की मात्रा का ही डेली उप्योग करना है बाकी औसदी संबंदी जानकारी के लिए उपरांत ही इसका सेवन करें तो ज़्यादा अच्छा है देखिए फल यह पेड़ कम से कम 10 से 15 फिट तक का हाइट पकड़ता है तो यहां पे आप दो पेड़ दिख रहा है एक छोटा है और यह देखिए जो यह पेड़ जो विशाल पेड़ है यह भी चार से पांच साल हो गया पेड़ का देखिए किसी किसान भाई को इससे समझीत कुछ विशेज जानकारी है तो आप कमेंट करके भी रिखेंगे देखिए रिप्लाई दे सकते हैं यह पल एक लीटर कम से कम हजार रुपया लीटर तक का इसका रेट रहता बजार में आप नोनी जूस के नाम से मार्केट में जाके कोई भी औशदी दुकान में खरीदोगे तो हजार रुपया लीटर तक का मिलता है ऐसे ही विशेज जानकारी समय समय पर मिलते रहेगी इसलिए लाइक करे सब्क्राइब करे सेर करना न भूले धन्यवाद